So hello friends, welcome back to another new video. तो आप में से काफ़ी सारे स्टूडेंट्स ये पूछ रहे हैं कि क्या सच में अब जो MBA CET की एग्जामिनेशन है वो पोस्टपोन हो सकती है, क्योंकि जो डेट्स है गाइस वो काफ़ी पास आ चुकी है एग्जामिनेशन की, जो टेंटेटिव डेट्स रिलीज़ हुई थी एंड अभी तक जो एप्लीकेशन फॉर्म फिलिंग प्रोसेस है वही शुरू होने की है। तो कितनी पॉसिबिलिटीज़ है गाइस एग्जामिनेशन पोस्टपोन होने की एंड अगर पोस्टपोन होती है तो जो न्यू डेट्स है वो क्या रह सकती है, इसके बारे में मैं इस वीडियो में बात करने वाला हूँ। साथ ही मैं आपको एक इंपॉर्टेंट सेमिनार के बारे में भी बताऊँगा, तो वीडियो पूरा जो है वो एंड तक देखते रहिए। तो ये गई सीईटी सेल की ऑफिशियल वेबसाइट और यहाँ पे गाइस अभी भी हमें कोई भी जो अपडेट है वो देखने को नहीं मिला है। अगर हम एमबीए के टैब पे क्लिक करते हैं तो फिर से गाइस हम यहाँ पे ही जो है वो रीडायरेक्ट हो जाते हैं एंड नोटिफिकेशंस में भी अगर हम देखते हैं तो यहाँ पे हमें डेट एक्सटेंशन के ऐसे कुछ जो अपडेट्स है वो देखने को मिल रहे हैं, बट ये अपडेट जो है गाइस वो एग्जामिनेशन से रिलेटेड नहीं है। ये जो सीईटी सेल की रिक्वायरमेंट थी उससे रिलेटेड ये सारे जो अपडेट्स है वो यहाँ पे हमें जो है वो देखने को मिल रहे हैं। तो कितनी पॉसिबिलिटी है गाइस एग्जामिनेशन पोस्टपोन होने के, उसके ऊपर बात करने से पहले गाइस मैं आपको जो सेमिनार है उसके बारे में जल्दी से बता देता हूँ। तो ये जो सेमिनार है गाइस वो कैट एग्जामिनेशन से रिलेटेड जो है वो कंडक्ट किया जाने वाला है और जो कैट का स्कोर है गाइस ये भी बहुत इंपॉर्टेंट होता है। इस स्कोर पर गाइस आपको आईआईएम्स में भी जो एडमिशन है वो मिल सकता है, जो कि one of the premium institute होती है जहाँ पे आपको हायर पैकेज जो है वो मिल सकते हैं। ये जो सेमिनार है गाइस इसमें जो स्पीकर है वो रहने वाले हैं राहुल शर्मा सर। इन्होंने गाइस कैट एग्जामिनेशन में तीन बार जो है वो हंड्रेड परसेंटाइल का जो स्कोर है वो अचीव किया है, जो कि एक बहुत बड़ी अचीवमेंट है। इन्हें काफ़ी एक्सपीरियंस है कैट एग्जामिनेशन के बारे में। तो एक अच्छा जो सेमिनार है गाइस वो कंडक्ट किया जाने वाला है। जो वेन्यू है वो है गाइस सिम्बायोसिस विश्व भवन और जो पुणे के स्टूडेंट्स होंगे या फिर पुणे के आसपास जो स्टूडेंट्स है वो रहते होंगे तो उनके लिए एक बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी है, क्योंकि ये जो पूरा सेमिनार है वो पुणे में कंडक्ट किया जाने वाला है। जो डेट है गाइस वो है twenty six of Feb and जो टाइमिंग है गाइस वो है साढ़े बारह बजे। आपको गाइस इसके लिए जो है वो रजिस्टर करना पड़ेगा एंड सबसे अच्छी बात यह है कि जो रजिस्ट्रेशन प्रोसेस है गाइस वो पूरी फ्री है। तो जितना जल्दी हो सकता है गाइस उतना जल्दी आप जो है वो इस सेमिनार के लिए जो है वो रजिस्टर कर लीजिए, क्योंकि इससे गाइस आपको कैट एग्जामिनेशन से रिलेटेड सारी जो इन्फॉर्मेशन है वो मिल जाएगी। साथ ही में ये भी पता चल जाएगा कि कैसे आपको इस एग्जामिनेशन को जो है वो क्रैक करना है और कैसे आपको अपनी पूरी जो प्रिपरेशन है उसको पूरा प्लान करना है एंड उसके अकॉर्डिंग जो है वो आगे बढ़ना है, ताकि आपको कैट में अच्छे जो परसेंटाइल है वो मिले एंड आप भी जो है वो फिर आईआईएम्स या फिर बढ़िया सी जो इंस्टीट्यूट में जो है वो जा सको। तो अभी गाइस बात करते हैं हम MBA CET के एग्जामिनेशन डेट्स के ऊपर। तो अभी गाइस मुझे मैक्सिमम चांसेस लग रहे हैं कि हो सकता है कि जो MBA CET की एग्जामिनेशन है वो पोस्टपोन हो जाए। और मैंने आपको पहले भी एक वीडियो में बोला था कि पंद्रह तारीख तक अगर अपडेट आता है तो बहुत बढ़िया, नहीं तो उसके बाद अगर फिर अपडेट्स आएंगे तो हो सकता है कि फिर एग्जामिनेशन डेट्स में हमें कुछ जो चेंजेस है वो देखने को मिले। और आज की गाइस जो तारीख है वो है सत्रह तारीख और अभी तक कोई भी जो अपडेट है वो नहीं आया है और जो पोर्टल है वो भी यहाँ पे हमें जो रेडी है वो देखने को नहीं मिल रहा है। तो मैक्सिमम जो चांसेस है वो तो लग रहा है कि एग्जामिनेशन पोस्टपोन हो जाएगी, बट अभी तक जो ऑफिशियल अपडेट है वो नहीं आया है एंड जब तक ऑफिशियल अपडेट नहीं आता है तब तक वो जो अनसर्टनिटी है वो रहेगी कि पोस्टपोन होगी या फिर नहीं। तो चांसेस तो मैक्सिमम है कि एग्जामिनेशन जो है वो पोस्टपोन हो जाए, बट अभी तक ये हंड्रेड परसेंट श्योरिटी नहीं है कि सच में जो एग्जामिनेशन है वो पोस्टपोन हो जाएगी, ठीक है। तो अभी स्टूडेंट्स काफ़ी कंफ्यूज हो गए कि अभी हम पढ़ाई करें या फिर जो पोस्टपोन है वो।
उसका अपडेट जो है वो आने का जो इंतज़ार है वो करे। तो मैं तो गाइस आपको यही बोलूँगा कि ये आपके लिए जो सिचुएशन है वो ज़्यादा अच्छी है, क्योंकि देखो आपके पास एक डेट है अट्ठारह तारीख कि अठारह तारीख को एग्जामिनेशन होने वाली है, वो टेंटेटिव डेट्स है, ठीक है। तो मैक्सिमम स्टूडेंट्स उस डेट के लिए जो है वो प्रिपेयर कर रहे होगे एंड उस डेट तक अगर आपका पूरा जो प्रिपरेशन है वो होता है एंड फिर एग्जामिनेशन जो है वो पोस्टपोन होती है, तो इसमें आपका ही फ़ायदा होगा, क्योंकि फिर इसमें गाइस आप अपना जो प्रिपरेशन है वो और भी बढ़िया तरीके से कर पाओगे। मैक्सिमम आपका जो प्रिपरेशन है वो हो गया होगा एंड जो भी टॉपिक्स ऐसे होंगे जो इसमें आप कमज़ोर हो या फिर जिसमें आपका मॉक टेस्ट में जो स्कोर है वो कम आ रहा है, उसके ऊपर आप ज़्यादा जो ध्यान है वो दे सकते हो। तो अगर पोस्टपोन एग्जामिनेशन होती है तो आपका ही फ़ायदा है। अगर नहीं होती है और अगर अभी एक दो दिन में ही प्रोसेस स्टार्ट हो जाती है तो उसका मैं आपको पूरा जो अपडेट है एंड स्टेप बाय स्टेप कैसे फॉर्म फिलिंग प्रोसेस है उसके जो अपडेट्स है वो तो दे दूंगा, बट मैक्सिमम चांसेस लग रहे कि जो एग्जामिनेशन है वो पोस्टपोन हो सकती है। एंड अगर एग्जामिनेशन पोस्टपोन होगी तो फिर हो सकता है कि फिर हमें जो एग्जामिनेशन के डेट्स है वो अप्रैल मंथ की जो है वो देखने को मिल जाए, ठीक है। तो अभी दो तीन दिन में हो सकता है क्लियर हो जाए एंड अगर दो तीन दिन में भी एप्लीकेशन फॉर्म फिलिंग प्रोसेस नहीं आती है तो फिर पोस्टपोन का जो अपडेट है वो हमें कुछ देर बाद जो है वो देखने को मिल ही जाएगा, ठीक है। कोई भी अगर अपडेट्स आते हैं MBA CET से रिलेटेड मैं आपको टाइम पे सारे जो अपडेट्स है वो देता रहूँगा। साथ ही में आप मेरा जो Telegram Group है वो भी ज्वाइन कर सकते हो, वहाँ पर मैं सारे जो अपडेट्स है वो देता रहूँगा। एंड जैसे मैंने पोल डाला था कि क्या आपको MBA CET की मॉक टेस्ट चाहिए, तो काफ़ी बढ़िया जो रिस्पॉन्स है वो आया है। तो बहुत ही जल्दी आपको कुछ जो मॉक टेस्ट है वो फ्री में भी जो है देखने को मिल सकती है। तो उसके लिए भी गाइस ज़रूर से रेडी रहना एंड चैनल को जो है वो सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर से दबा देना ताकि आपको time to time MBA CET से रिलेटेड सारे जो अपडेट्स है वो मिलते रहे। एंड जो सेमिनार है गाइस उसके लिए रजिस्ट्रेशन ज़रूर से कर लेना, बहुत फ़ायदा होगा अगर आप उसको अटेंड करोगे तो, ठीक है। तो मिलते हैं गाइस ऐसी और एक इन्फॉर्मेटिव वीडियो में।